दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ स्मार्ट ट्रांसलेटर एप्लीकेशन के बारे में। यह एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे चला सकते हैं। तो दोस्तों, यह एप्लीकेशन एक translator एप्लीकेशन है जिसमें आप किसी भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर सकते हैं। आप इसमें इंग्लिश से हिंदी में, हिंदी से इंग्लिश में आप यहाँ से इजीली ट्रांसलेट कर पाएंगे। इसमें आप कोई भी चीज़ लिख करके भी आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। अगर आप बोलकर ट्रांसलेट करना चाहेंगे तो आप यहाँ से बोलकर भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसमें आप किसी भी डॉक्यूमेंट का फ़ोटो खींचकर भी इजीली ट्रांसलेट कर पाएंगे। दोस्तों, इस एप्लीकेशन को आप कैसे चला सकते हैं, कैसे यूज करना है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इस एप्लीकेशन को आप जैसे ही ओपन करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन होना स्टार्ट हो जाएगा। ये आपको लोडिंग लगा तो आपको यहाँ कुछ समय के लिए वेट करना पड़ेगा। उसके बाद ये एप्लीकेशन आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। आप जिस भी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आपको पहले इंग्लिश दिया रहता है, आप यहाँ से बंगाली, चाइनीज़, आप जो भी लैंग्वेज ट्रांसलेट करना चाहेंगे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप जिस भी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करना चाहते हैं आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। इसमें आपको बहुत सारे लैंग्वेज दिया रहता है, आप जिसमें ट्रांसलेट करना चाहेंगे आप यहाँ से उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ इंटर का ऑप्शन मिलेगा, आप जो भी ट्रांसलेट करना चाहेंगे तो आप यहाँ से टाइप कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ टाइप कर लेता हूँ। टाइप करने के बाद आपको यहाँ ट्रांसलेट का ऑप्शन मिलेगा, जिसे आप ट्रांसलेट पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपका ट्रांसलेट होना स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ ऐड आ चुका है। इस एप्लीकेशन में आपको बीच बीच में ऐड देखने को मिलेगा, तो ऐड को क्लोज कर देना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा ट्रांसलेट हो चुका है। ये मेरा इंग्लिश में सेलेक्टेड है, इसी वजह से इंग्लिश को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया है। और आपको नीचे में यहाँ कैमरा का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करके फ़ोटो खींचकर भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। उसके बगल में आपको यहाँ माइक का ऑप्शन मिलेगा, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, अगर आप चाहते हैं बोलकर ट्रांसलेट करना तो आपको इस पर सिंपली टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आप यहाँ से बोलकर भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। लास्ट में आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ वीपीएन का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप चाहते हैं अपने फ़ोन में वीपीएन को कनेक्ट करना तो आपको इस पर सिंपली टाइप कर देना है। इसे आप टाइप करेंगे आपको परमिशन मांगा जाएगा, आपको ओके करना है। ओके करते ही आपके फ़ोन में जो है वीपीएन कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये मेरा वीपीएन कनेक्ट हो चुका है और ये ऐड आ चुका है। इस ऐड को आपको सिंपली क्लोज कर देना है।
तो आप यहाँ देख सकते हैं ये मेरा वीपीएन जो है वो कुछ इस तरह से कनेक्ट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने फ़ोन में वीपीएन को भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इस एप्लीकेशन में आप किसी भी लैंग्वेज को ईजिली ट्रांसलेट नहीं कर पाएंगे। इसमें आपको बहुत सारा एरर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को आपको यूज नहीं करना है। ये एप्लीकेशन में आपको ज़्यादातर ऐड और एरर देखने को मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। अगर इस एप्लीकेशन में आपको कोई भी दिक्कत आता है तो आप हमें नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कमेंट कर रिप्लाई भी दूंगा।